SM INFOTECH का और एक फ्रेश न्यू वीडियो में आप सबका स्वागत है। दोस्तों, आज की इस वीडियो में हम लोग जानेंगे कैसे Vyapar app में financial year को क्लोज करते हैं। दोस्तों, Year Closing करने से पहले आप लोग अगले साल का सारे ट्रांजैक्शंस को क्लोज कर लीजिए, कोई भी ट्रांजैक्शंस ओपन ना हो ये मेक श्योर कर लीजिए एंड कंपनी का एक बैकअप क्रिएट कर लीजिए, then आप Year Closing कर सकते हो। तो दोस्तों, Year Closing कैसे करें? Year Closing करने के लिए सबसे पहले आपको Vyapar app को ओपन कर लेना है। अगर आप मोबाइल से भी यूज करते हो तो सेम प्रोसेस रहेगा। Then utilities में जाइए। यूटिलिटीज में सबसे नीचे आपको क्लोज financial year दिखाएगा, आपको इसमें क्लिक करना है। क्लोज फाइनेंशियल ईयर्स में आपको दो ऑप्शन देखने के लिए मिलता है, एक तो है रिस्टार्ट ट्रांजैक्शंस नंबर्स, दूसरा है backup all data and start fresh. अगर आप लोग रिस्टार्ट ट्रांजैक्शंस नंबर करोगे तो आप लोगों का जितना भी बिलिंग्स होता है, बिलिंग्स का जो PREFIX रहता है, मतलब मा-, मान लीजिए सेल्स का जो बिलिंग का PREFIX रहता है, परचेस का, डिलीवरी चालान का, सेल ऑर्डर्स का, एस्टिमेट का, ये सारे का जो PREFIX रहता है, तो मान लीजिए आपका शॉप का नाम है SM INFOTECH, तो एस एम स्लैश आपका ईयर, then आपका जो इनवॉइस नंबर इस टाइप से आप देते हो ना, वो रिस्टार्ट होगा, एक नए सिरे से स्टार्ट होगा, सिर्फ यही चेंजेस आएगा और कुछ चेंज नहीं होगा। और अगर आप लोग backup all data and start fresh करोगे तो आपका जितना भी सारे परचेस हुआ स्टॉक था ना, तो वो सब ओपनिंग क्वांटिटी में चला जाएगा आपका परचेस से डायरेक्ट। अगर आप पहला वाला परचेस को देखना चाहते हो तो आपको वो बैकअप वाला फाइल को ओपन करके देखना पड़ेगा। तो मैं आपको बता देता हूँ कैसे backup all data and start fresh करें। ये तो बहुत ही आसान है, चेंज PREFIX करके कुछ स्टेप से हो जाएगा, लेकिन ये वाला थोड़ा सा स्टाफ है, ये मैं आपको दिखा देता हूँ। पहले तो देखिए दोस्तों, मैंने इस साल परचेस किया था, जो मैं परचेस में this year करके दिखा देता हूँ, ये दो ही परचेस है मेरा। तो मैं क्लोज financial year करने के बाद ये रहता है कि नहीं आप देख पाओगे। एंड इसका जो, अ, आइटम मैंने परचेस किया था वो भी आप देख लीजिए। पहला वाला मैं दिखा देता हूँ, माउस डेल परचेस किया था ट्वेंटी पीसेस। ये मेरा आइटम में देखिए टोटल थर्टी पीसेस है। ओपनिंग स्टॉक में, अ, टेन है और परचेस किया है ट्वेंटी। तो क्लोज financial year करने के बाद इस आइटम में भी क्या फ़र्क आता है वो भी हम लोग देखेंगे। तो हम लोग फिर से यूटिलिटीज में जाएंगे एंड क्लोज financial year करेंगे। Then select closing date. Closing date क्या है, आप बाय डिफ़ॉल्ट ये थर्टी वन ऑफ मार्च को ही रहता है, तो ये चूज रहेगा। Then आपको स्टार्ट फ्रेश करना होगा। जैसे ही आप लोग इसमें क्लिक करोगे ये लोडिंग लेगा एंड एक बैकअप फाइल बन के आएगा। आप कहाँ पे इस बैकअप फाइल को स्टोर करना चाहते हो वो प्लेस को चूज कर लीजिए, then save कर दीजिए। जैसे ही आप लोग सेव करोगे यहाँ पे एक पॉपअप आएगा, बुक्स क्लोज सक्सेसफुली। यहाँ पे दिखा रहा है प्रीवियस financial year का बुक यहाँ पे क्लोज हो चुका है। रिस्टार्ट ऐप करने के लिए बोल रहा है, आपको आपका ऐप को रिस्टार्ट करने के लिए बोल रहा है। तो आप लोग इसको ओके कर दीजिए। जैसे ही ओके करोगे तो आपका Vyapar app रिस्टार्ट होगा।
रिस्टार्ट होने के बाद आपके सामने कुछ इस टाइप का इंटरफेस आएगा। आप दोस्तों देखिए, मैं यहाँ पे परचेस बिल्स में जाता हूँ। परचेस बिल्स में देखिए यहाँ पे एक भी बिल नहीं है। एंड आइटम्स में जब जाऊँगा तो माउस डील देखिए ओपनिंग स्टॉक में ही यहाँ पे थर्टी है। पहले ओपनिंग स्टॉक टेन था और परचेस किया था ट्वेंटी, तो यहाँ पे ओपनिंग स्टॉक ही आपका थर्टी आ गया है। और आप लोग देखिए दोस्तों, आपका पार्टी वही के वही रहेगा। किस पार्टी को, किस पार्टी का कितना उधार है, किस पार्टी को कितना आपको पेमेंट करना है, वो सब भी यहाँ पे दिखाएगा, वो बिल्कुल सेम रहेगा और कुछ ज़्यादा अंतर यहाँ पे नहीं आएगा। और आपका दोस्तों सेल्स जो PREFIX है वो नए सिरे से स्टार्ट होगा। तो यही था दोस्तों Vyapar app का क्लोज financial year करने के पहले कैसा रहता है और उसके बाद कैसा रहता है एंड क्लोज financial year कैसे करें। उम्मीद करूंगा इस वीडियो को देखने के बाद आप समझ पाए कैसे आपको Vyapar app में financial year को क्लोज करना है। अगर आपको Vyapar app में सेल्स PREFIX को कैसे ऐड करें वो पता नहीं, एंड व्यापार ऐप्स में कैसे सेल परचेस एंट्री करते हैं, व्यापार ऐप्स क्या है, ये सब कुछ पता नहीं, तो मैं एक वीडियो प्लेलिस्ट का लिंक ऊपर आई बटन नीचे डिस्क्रिप्शन में दे रहा हूँ। आप लोग इस वीडियो को देखने के बाद ज़रूर उस लिंक में चेकआउट कर लेना, उसमें Vyapar app रिलेटेड आपको बहुत ही इंफॉर्मेटिव नॉलेज मिलेगा। तो मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए आप लोग ऐसे ही सपोर्ट करते रहिए। अभी तक वीडियो को देखने के लिए थैंक्स।